जारखंड अकरतिक संपदा से भरफूर राज्य की हालत आज बीमारू राज्य जैसी है रगुवर सरकार के कुशासन के कारण जारखंड आज हर खेतर में पिछड रहा है राज्य के संसाधनों की लूट बची हुई है जारखंड के घरीब आदिवासियों की जमीन हडप हो रही है विद्यार्थियों के पास शिक्षा नहीं युवाओं के पास रोजगार नहीं महिलाओं की सुरक्षा नहीं कर्ज के बोज तलेक किसान आत्म हत्या कर रहे हैं आर्थिक मंदी के कारण लोगों की नौकरियां जा रही है वही व्यापारी मंदी की मार जेल रहे हैं ऐसे हालात में रगवर सरकार ने जारखंड वासियों को राहत देने की बजाए अत्याचार करने का काम किया है जैसे की 6,000 रुपे के मात्रित्व लाप के कानूनी अधिकार को सुनिश्चित नहीं किया जारखंड विरोधी डोमिसाल नीती बनाई अधिकार मांग रहे आदिवासियों पर गोलियां चलाई जारखंड के युवाओं को नौकरिवंचित कर पलायन किया जारखंड को बुलंद बनाने के लिए भाजपा सरकार के पास न नियत है न क्षमता है और ना ही प्रतिबधता ऐसी सरकार को शासन करने का कोई अधिकार नहीं है जारखंड की जनताने बहुत सहन किये रगुवर के प्रहार अब भाजपा सरकार होगी जारखन के बाहर